प्रेमानंदी महाराथ सुंक एचे, कर्मनिगति केवी होईचे, केवा बदला आपवा पड़े जीवन माँ ऐसा दोखा हमारे साथ, भोगोगे तो यह जो निकलता है ना भोगोगे, यह अकाट्य होता है क्योंकि किसी का भी हर्दे, मालो किसी भी जीव जंतर को आप कष्ट दें और उसका हर्दे आह भर जाए तो वो आह बच्चर की लीख है तुम्हें भोगना पड़ेगा, वो आह किसी की ना लेना जिन्दिग कोई यह शाकाय, कोई आवर करके तो कह दिया, तुम शमर्थ हो, हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं और अंदर से तुकि फिर तुम्हारी शमर्थ काम ने करेगे, मिट्टी में मिला देगे ऐसा नहीं कि आप जो कर रहे हैं, कोई देख नहीं रहा, कोई हिसाब किताब नहीं जो कर रहे हैं, अवश्य में भोगत अब्यम, बहुत शावधा जीव, स्वयम, नित्य, निरंतर, कर्मों के जाल को रच राए और अपने आपको बांध राए आपको मुक्त होना है, बंधना नहीं है जीव का जन्म कर्मों के अनुबंध से होता है, कर्मों के बंधन से होता है और उसको अपना रिंड चुकाना होता है, कर्मा अनुबंध ये बहुत सूक्ष में भी शेह है, जैसे आप जिस परिवार में जन्म लिए है तो उस परिवार के लोगों से आपका रिण है इसलिए उसी परिवार में आप आए और इनानुबंध उसको बिना चुकाए या बिना वशूल किये आप वहां से जाएंगी नहीं आपको लेना है तो वशूल करना है और देना है तो चुकाना है ये पूरु के जन्मों से निश्चित किया गया है जैसे किसी के यहां पुत्र हुआ जन्म से ही पैसा खर्चा शुरू हुआ जो बड़ा हुआ तो उद्धंडता के द्वरा मार पूरे परिवार को क्लिस पर क्लिस देता चला जा रहा है यह तुमारे कर्म का फल है यह ओ ऐसे सक्तीन, बुद्धीन ऐसे पाकल जा पुझे जीवन सेवा करो तुमसे अपना हिसाब चुकाने के लिए वाया है अब परिवार के जो शदश से जुड़े आके मर पत्नी आते ही पूरी हर्दे में आनंद परिवार में आनंद और जीवन भर वो आनंद ही शुक देने के लिए उसका जन्म हुआ वो अपना रिणान बंद मुक्त वो आते ही भैंकर कलेस खड़ा कर दिया बीच में दिवाल और जगड़ा वैसा फिर अतरे दिन मार पीट सुरू कले शांदी पूरा जीवन नर्क हिसाब करने आई यहां रिण चुकाए भी न कोई जा नहीं सकता रिण चुकाना पड़ेगा किसी का रिण वसूल करना है तो किसी को रिण चुकाना है दोनों काम करने होते हैं अनेक जन्मों में अनेक लोगों के साथ हमने जो बरताव किये हैं अच्छे या बुरे वो होंगे अब किसी आदमी को हम जानते नहीं अचानक मिला अचानक टक्कर लगाओ मार पीट गाली गुपता सब कर दिया चुक चाप सहलो क्यों यह आपका हिशाब है का भाई ही भारी दुश्मन बन गया और क्लेश दिर हिशाब है एक प्रभुदत ब्रह्मच्यारी जी की वानी में पड़ा था एक महात्मा जी ब्रह्मन करते थे तो उस चमय असरफियां चलती थी मोहरे असरफियां उनको भेट में देते लोग तो उसका संग्रह करके डोलना ये ठीक नहीं है बैरागी के लिए शिद्धांत में ये ठीक नहीं है तो जब दो, चार, छे, आठ ऐसे मोहरे हुई उनको विचार किया कि और भ्रमण करके जब काफी मोहरे हो जाएंगी तो प्रियाग राज में जब कुम्ब पढ़ता है एक बार पूरे शाब अखाड़े के संतों को अलग अलग संप्रदायक साब संतों को बुलाएंगे और सब कुपवाएंगे अब शादू है तो ये ही विचार करेगा और क्या विचार करेगा तो उन्हों ने ऐसे डंडा बनवाया बेंथ जो उपर से चूडीदाग और भीतर पोला और मोहरें उसमें डालते जहां जहां सब्धाल भगत के सब केहां जाना और इच्छा रखना कि एक मोहर्त देदे रक्षिना में कामना कोई भी हो वो बांधती ही है ध्यान रखना इसलिए प्रभु जो चाहे वो करे अपनी चाह नहीं रखनी चाहे अपनी चाह प्रभु की चाह में मिला देनी चाहे धीरे धीरे वो छड़ी भर गई ब्रह्मन करने वाले मात्मा चूड़ी लगाई इंतिजार करते रहे जब प्रयाक का कुम्भ पड़ा तो चले तो रास्ते में एक गाउं में पूछा जाता है जिससे कहीं कि कुई श्रत धालो ऐसा है तो संत सेवी है तो कुछ लोगों ने बताया हाँ एक परिवार है बहुत संत सेवी है और आपको मिलाते हैं हमसे है आहिए महाराद घर में रुका खुब अच्छा हलुआ पूड़ी पवाया और जो घर के मालिक थे चरण दवाये चरण दवाते दवाते उनकी द्रश्टी पड़ी उस डंडे पे इतना मोटा और उपर से कुछ चूड़ी से भी नजर आ रही इस डंडे में तो कोई रास्य है अब महात्मा जी को खवा पिला के शुला दिया महात्मा जी जब सो गए तो पत्तिनी से धीरिस का और डंडा लओ बावा जी का और चूड़ी दार जो ही खोला पलटाया तो सेकुणों मोरें जो ऐसे संत रोज पधारे वगवान तो आनंद हो जाए फिर क्या पत्तिनी से का नाप के कंकड लाओ तो महात्मा जी तो खाय खीर पुड़ी आराम से सो रहे हो रहात में पूरी प्लानिंग करके उसमें कंकर भरके चूड़ी लगा कर सिराने रख दिया सारी मोहरें टाली महात्मा जी आराम सिर्शड़ी उठाय तो वजन पक्काव ऐसे बड़े लोग चितुर होते हैं पर यह नहीं जानते कि कर्म कितना भयानक होता है और उनके कोई शंतान नहीं थी पर धन में इतना प्रेम उनको था बहुत शावधान शाधू महात्माओं के पास जो अर्थ है ग्रेहस्ती अगर आता वहीं से है पर अगर उसको जोर्जवर्जस्ती या किसी छल कपट से तो वो उसका विनाश ही करता है आज तक का प्रमान है अब उनको ये भाव पता नहीं होगा या पता होगा तो लोग की कारण वो उसको मान नहीं पाये होंगे मातमा जी गए प्रयाग में किसी अखाड़े पर रुके और वहाँ प्रार्थना की कि कल जो है संपुर्ण अखाड़ों का निमंत्रण किया जाए और शाप शंतों को भोग पवाया जाए उनको दक्षणा भी दी जाए महांत ने शोचा कि बहुत बड़ा है तो उत्सों है क्योंकि प्रयाग में कितने हजारों संत महात्मा शब उनका महराज बोरों इसमें चीनी और टीनों घी लगेगा सब दिवस्ता है एक एक हिशाव हम करेंगे हमारे पास सब दिवस्ता है कुछ तो पहले दे दो एक अठे देंगे उनको था कि अगर हम छड़ी खुला और दो चार महरे नहीं किसी पता लग गया तो गड़बर हो सकते हम भंडारे कि आखिरी में सब कुछ आपको दे देंगे वो अपने पास से पैशे लगा कर खुब जितना शामागरी शब लाए लागों की और सब्षंतों को निमंत्रण कर दिया शंत जन निमंत्रित हो गए भंडारा बन रहा है तब वहां के महांत आयर उनका देखो भंडारा भी बन रहा है शंतर को निमंत्र अब आप अर्थ की बेवस्था कीजे क्योंकि इतनी बड़ी हमारी शामरत नहीं थी जितना किसी तरह हमने ये बेवस्था की अब मुझे अर्थ चाहिए तब ही आगे की बेवस्था बढ़ेगी संतों को दक्षना देंगे और जिन से अर्थ लिया उनको दे देखो रश्वई बन गई है सब उनका चत में बिश्वास नहीं दे आगी है चूड़ी खोली उनको तो था ना कि मोहरे हैं कंकर तो जिसे कितन अब बोलें तो क्या बोलें कि उनको पता था कि मोहरे हैं इसमें अंदर शे उनका चिंतन गया उसी शेच के पास अच्छा ऐसा दोखा अमारे साथ किया भोगोगे तुम यह जो निकलता है ना भोगोगे यह अकाट्टी होता है क्योंकि किसी का भी हर्दे मालो किसी भी जीव जन्तुर को आप कष्ट दें और उसका हर्दे आह भर जाए तो वो आह बच्चर की लिखे तुम्हें भोगना पड़ेगा वो देखो भीसम जी को भोगना पड़ेगा साप को ऐसे धनुस की नोक्षे उठाया और बंबूल के काटों के उपर फेट दिया कई दिन तक शेदा हुआ वो आह भर करके मरा तो आपको छे महिने बाणों की सईया पर आह किसी की ना लेना जिंदगी पर कोई ये शाकाय कोई आह भर करके के दिया तुम शमर्थ हो हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं और अंदर से फिर फिर तुम्हारी शमर्थ कामने करेगी मिट्टी में मिला देगी फिर ये तुर शंत थे और भगवत आराधना के लिए शंत आराधना के लिए ही ऐसा किये थे अब इन्हों का कैशे मूँ दिखाएं अब क्या करें शुवे शंत जन आएंगे सब के बीच में हमारी के देखो हैं अब क्या करें गए और शंगम में जाके छलांग लगाए उपने प्राण दिया अब उनकी तो पास मोहरे थी और व्यापार बढ़ा और नोदस महिने बाद ही लड़का हुआ अब तो उनको आँकी संत फली उथ हो गया देखो व्यापार चला लड़का नहीं होता था लड़का भी हो गया बड़ा आनंद शा रहा है जब से वो प्रगठ हुए और धन की ब्रद्दी शुरू हो गए पढ़ाए लिखाये में उनके खर्चा हुआ सब बगबीमारी शुरू हो गए उनके सरीर में अब उसमें पैशा जाना शुरू हुआ इतने आशक तो वो दोनों हो गए कि कुछ भी हो ब्याबार ठप संपत्ती बेचना शुरू तो उन्होंने कहा कि बेटा मैं क्या कर सकता हूं तुमारे लिए बोले हमारी अंतिम इच्छा है प्रयाग शलो और इतने प्रयाग में शंत महत्मा शब को एक बार भंडारा करवा हमारी इच्छा अंतिम है क्योंकि अंतिम यह इच्छा थी बोले अब ज्यादा संपत्ती तो नहे रह गई तो बोले घर बेच तो मेरे लिए ही तो है बेच मुझे लगता मैं बचूंगा नहीं पर मेरी अंतिमिच्छा पूर्ण कर दो गर बेच दिया जेवर बेच दिए वहां गए जब शंत शेवा की तो गोले मुझे संगम तक ले चलो संगम तक ले गए और गोले समझे तुम चुराए थे और हमने उसको छीना है कुछ नहीं रह गया तेरे पास कुछ अपके वल ममता और आसकती में जल कर मर और नर्क प्राप्त कर मैं वही मात्मा हूँ जिसकी तुने मोरे ली थी सरी छोड़ दिया मात्मा को जन्म लेना पड़ा और इनको दुरगती भोगनी पड़ी रिणान उबंध होस में ऐसा नहीं कि आप जो कर रहे हैं कोई देख नहीं रहा कोई हिसाब किताब नहीं जो कर रहे हैं अवश्य में भोगत अप्यम बहुत सावधार अनेक जन्मों में अनेक लोगों शे जो कुछ लिया दिया है इस लेने देने को मिटा देने के बाद ही तुम मुक्त होगे इसलिए एक उपाय है लेना न देना मगन देना क्या मालिक को समर्पित हो जाओ मालिक को अपना माना हुआ समर्पित कर दो खतम आहम तौ आहम श्रु पापि तो साबीड़ु तमें बदाए है प्रमादिश जी महाराय जी सु किदो अपड़ा फेमेली मां जन्म सुकाम थेयो अनेक जन्मों ना अनेक लोकों ना अपड़े आहाटली दिया कोई ने महात्माने दिक्रों बने नाववव पेडियों अने इना सोराने लाजे हीरा जड़ी था तो ए बदू इने पाच्छु परत करवव पेडियों पाइमल थाई गया आतो छेना सत्य अच्छे जेमन तो आद इतना अपड़ा बदानों जन्म थतो वही छे बरबर देट मेख गैनलोकों ने केक्पन सांपड़े तो 5-2था एसले सत्संघ अरीकत्ता सांपड़वानी सथो महन तो घना बदा छे घ मने सारा लागता आं बरबर उन तो भदाने सांपड़ो उन तो बदधी बाजू थे सत्य जात्वी मड़ ति लहीले दवानों किके सत्या कोई ना बापनों ना थी, सत्या तो सत्या चे, सत्यां परम दीम ही, तो चालो, आम आती कैक पन सीख मर से, फरिवार मरिये, नवा वीडियो साथे, त्यांसे आप सोने प्रणाम, जे माता जी, जे दर्कदी, चैसी आराम